नाज़रीन, आदाब अर्ज़ है। मैं डॉक्टर मुसर्रत जहाँ, लेक्चरर शोबे उर्दू, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के इस प्रोग्राम में आप सबका इस्तकबाल करती हूँ। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू बीए साल अव्वल फासलाती तालीम के इख्तियारी मज़मून उर्दू अदब के एक सबक़ से मुतल्लिक़ है। आपने उर्दू के मशहूर शायर मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ां ग़ालिब का नाम सुना होगा और ये भी जानते होंगे कि ग़ालिब ने ख़ुतूत नवीसी के मैदान में भी बड़ा नाम पैदा किया है। आज हम Ghalib ki Maktoob Nigari पर गुफ्तगू करेंगे और इस पर रोशनी डालेंगे कि उनके ख़ुतूत के अहम वस्फ़ क्या हैं जिसकी बिना पर उन्हें उर्दू नस्र में अहम मुकाम हासिल है। कहा जाता है कि ग़ालिब के ख़ुतूत से जदीद उर्दू नस्र का आगाज़ होता है और ये उर्दू नस्र की तारीख़ में संग मील की हैसियत रखते हैं। इनके ख़ुतूत अपने अहद का आईना है और ये कि अठारह सौ सत्तावन के हालात वाक़यात की मुकम्मल अक्कासी ग़ालिब के ख़तों में मिलती है। आज हम इन सब की वजाहत उनके ख़तों के हवाले से करेंगे। ग़ालिब का शुमार उन्नीसवीं सदी के सफ़े अव्वल के शायरों में होता है। उनका कलाम, उनके ख़ुतूत और उनके लतीफ़े आज भी उसी ज़ौक़ व शौक़ से सुने और सुनाए जाते हैं। बेशुमार अशार, मिसरे, लतीफ़े ऐसे हैं जो ज़बान ज़द हैं और ज़रबुल मसल की हैसियत रखते हैं और आपसी गुफ्तगू में मखसूस मानों में इस्तेमाल किए जाते हैं। आप भी यकीनन उनके मिसरे दोहराते होंगे और उससे लुत्फ़ लेते होंगे। मिसाल के तौर पर, दिल के बहलाने को ग़ालिब ये ख़याल अच्छा है, या इश्क पर ज़ोर नहीं है ये वो आतिश ग़ालिब, या रहने दो अभी साग़र मीना मेरे आगे, या यह कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। ये मिर्ज़ा ग़ालिब के ज़बान ज़द मिसरों की महज़ चंद मिसालें हैं। मिर्ज़ा ग़ालिब ज़हीन, बज़ला संज और हाजिर जवाब शख्सियत के मालिक थे। उनके लतीफ़े उनकी हाजिर दिमागी और हाजिर जवाबी की मिसाल है। आपने सुना होगा कि मिर्ज़ा ग़ालिब को आम बहुत पसंद थे और हकीम रज़ीउद्दीन ख़ां जो मिर्ज़ा ग़ालिब के ख़ास दोस्तों में थे और दिल्ली के नामी गिरामी तबीब भी थे, मगर अजब इत्तफ़ाक़ है कि उन्हें आम पसंद नहीं थे।
एक दिन का जिक्र है, हकीम साहब मिर्ज़ा साहब के यहाँ बैठे हुए थे। आमों का मौसम था और गली में आमों के छिलके पड़े हुए थे। एक गधे वाला उधर से अपने गधे लिए हुए गुजर रहा था। गधे ने रुककर आम के छिलके सूंघे और आगे बढ़ गया। ये देखकर हकीम साहब ने मिर्ज़ा गालिब को मुखातिब करके मुस्कुराते हुए फरमाया, देखो मिर्ज़ा, तुम आमों की बड़ी तारीफ़ करते हो, मगर आम ऐसी चीज़ है कि उसे गधे भी नहीं खाते। मिर्ज़ा गालिब ने भी नहायत संजीदगी से फरमाया, बेशक गधे आम नहीं खाते। गालिब की हाजिर जवाबी देखी आपने। उन्होंने अपने दोस्त ही के जुमले के लहजे को बदल कर अदा किया और उन्हें लाजवाब कर दिया। अज़ीज़ तालिब इल्मों, गालिब के दोस्तों का हल्का भी बहुत वसी था। उनके दोस्तों में हर मज़हब व मिल्लत से ताल्लुक़ रखने वाले लोग शामिल थे। गालिब उन सब से बड़ी मोहब्बत करते थे। उनके पास ज़ात पात, रंग व नस्ल की अहमियत नहीं थी। उन्होंने एक ख़त में लिखा है कि बंदा परवर, मैं तो बनी आदम को मुसलमान हो, हिंदू या नसरानी, अज़ीज़ रखता हूँ और अपना भाई गिनता हूँ, दूसरा माने या ना माने। आप यकीनन जानते होंगे कि गालिब आगरा में पैदा हुए थे और बाद में दिल्ली के होकर रह गए थे। उनका शुमार दिल्ली के खूबसूरत और वजीह लोगों में होता था। अपनी शायरी की की वजह से वो हर सतह के लोगों में मकबूल ख़ास आम थे। उनकी दरबार तक रसाई थी और उन्हें बादशाह वक्त के उस्ताद होने का शर्फ भी हासिल था। आप उनका नाम जानते होंगे कि उस वक्त के बादशाह कौन थे? जी हाँ, बहादुर शाह ज़फ़र, मुग़लिया सल्तनत के आखिरी ताजदार। मिर्ज़ा गालिब को ये एज़ाज़ भी हासिल था कि वह बहादुर शाह ज़फ़र के कलाम पर इस्लाह दिया करते थे। बहरहाल गालिब का इंतकाल दिल्ली ही में हुआ। ये जगह और वो हज़रत निज़ामुद्दीन में दफन किए गए। ये जगह हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया से कदरे पहले गालिब एकेडमी से मुत्तसिल वाक़ है। अगर आप दिल्ली के हैं या अगर आपका कभी वहाँ जाना हो तो इस अज़ीम शायर के आखिरी आरामगाह ज़रूर देखिएगा। अब आइए मेरे साथ गालिब का ये शेर दोहराइए। हैं और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे, कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़ बयां और। जी हाँ, हैं और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे, कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़ बयां और।
क्या वाकई गालिब का अंदाज़ बयान और है? क्या वाकई उनके कलाम का रंग जुदा है? उनका ये दावा कि मैंने एक नया अंदाज़ तहरीर ईजाद किया, सही है? उनके लतीफ़े सुनने के बाद आपने क्या महसूस किया? हाली के ज़रिए उन्हें हैवान ज़रीफ़ करार दिया जाना किस हद तक दुरुस्त है? क्या वाकई गालिब हर दिल अज़ीज़ शायर हैं? यकीनन है। इन तमाम सवालों के जवाब बिलाशुबह इस बात में है। मिर्ज़ा असदुल्लाह ख़ान गालिब की बुनियादी शनाख्त गरचे एक शायर की हैसियत से है, ताहम उनके ख़ुतूत भी उर्दू अदब के बेशकीमत अदबी सरमाया हैं, जिन्हें उर्दू की नसरी तारीख़ में कलीदी हैसियत हासिल है। गालिब ने तकरीबन बीस बरसों के अरसे पर मुहीत अपने ख़ुतूत में बेतकल्लुफ़ाना अंदाज़ में हर किस्म के मौज़ूआत कलमबंद किए हैं। मुग़लिया सल्तनत का ज़वाल, दिल्ली की तबाही, माशरे का इंतशार, उस अहद की तहज़ीब व मुआशरत, बदलते हुए हालात या ख़ुद उनकी ज़ाती ज़िंदगी, गालिब के ख़ुतूत इसकी मुँह बोलती तस्वीरें हैं। तर्ज़ तहरीर सादा, सलीस और रवां है। गालिब से पहले ख़ुतूत मुक़फ़्फ़ा व मुसज्जा इबारत से पुर हुआ करते थे। अलक़ाब व आदाब की रविश आम थी। गालिब ने इस अंदाज़ को तर्क किया और वह रविश इख्तियार की कि बकौल ख़ुद मुरासले को मुकालमा बना दिया। आपको मालूम होगा कि मुरासला के मानी ख़त और मुकालमा के मानी आपसी गुफ्तगू होता है। ख़त अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। ख़त के लुग़वी मानी नामा, चिट्ठी या अंदाज़ तहरीर हैं। इस्तिलाही मानों में ख़त दो अफराद के बाहमी मुकालमे, तरसील और ख़यालात के इज़हार का एक वसीला है। डिक्शनरी ऑफ वर्ल्ड लिटरेचर में ख़त की तारीफ़ इस तरह की गई है, ख़त आमतौर से मकतूब निगार पहला आदमी और मकतूब इलैह दूसरे आदमी के बीच तबादले ख़याल का ज़रिया है और ग़ालिबन इसीलिए ख़त को आधी मुलाकात का दर्जा भी दिया जाता है। इस मौके पर मुमकिन है कि आपको ये ख़याल आ रहा हो या आपके ज़हन में ये सवाल पैदा हो रहा हो कि आखिर उर्दू का पहला ख़त कब और किसने लिखा। ये सोचना बहुत मुनासिब है, मगर इसका कतई तअय्युन ज़रा मुश्किल है, लेकिन इतना ज़रूर है कि इसके इब्तिदाई नमूने दक्कन में मिलते हैं। बहरकैफ़ यहाँ ये गौर तलब मामला है कि गालिब ने ख़त को आपसी गुफ्तगू कैसे बना दिया। देखिए गालिब अपने दोस्तों को किस तरह मुखातिब करते हैं।
मीरन साहब कहाँ हैं? कोई जाए और बुला लाए। हज़रत आइए, अस्सलामु अलैकुम, मिजाज मुबारक। मियाँ लड़के कहाँ फिर रहे हो, इधर आओ, ख़बरें सुनो। अपने दोस्त मीर मेहदी को इस तरह मुखातिब करते हैं, अहा हा, मेरा प्यारा मेहदी आया, आओ भाई, मिजाज तो अच्छा है, बैठो। देखा आपने, क्या महसूस हो रहा है कि ये ख़त के जुमले हैं? ये तो ऐसे जुमले हैं जो उमूमन किसी से मुलाकात के वक्त अदा किए जाते हैं। जब दो दोस्त आपस में मिलते हैं तो कहते हैं कि भाई कहाँ फिर रहे हो, कैसे मिजाज हैं, जबकि Ghalib ने ऐसे ही जुमले अपने ख़तों में इस्तेमाल किए हैं। इस तरह ख़ुद Ghalib का ये कहना बिल्कुल दुरुस्त साबित होता है कि उन्होंने मुरासले को मुकालमा बना दिया। इस ताल्लुक़ से हाली ने भी अपनी वाक़फ़ियत का इजहार किया है। वो बजा कहते हैं कि न मिर्ज़ा से पहले किसी ने ख़त व किताबत में ये रंग इख्तियार किया और न बाद में किसी से इसकी पूरी पूरी तक़लीद हो सकी। Ghalib ने अलक़ाब व आदाब के भी नए नए तरीक़े निकाले हैं। मसलन भाई, मियाँ, बरख़ुरदार, मेरी जान, क़िबला व काबा, बंदा परवर, जान Ghalib, अजी मौलाना उलाई वगैरह वगैरह। लेकिन कहीं कहीं जी को खुश करने के लिए लंबे लंबे अलक़ाब व आदाब का भी के भी जौहर दिखाए हैं। एक ख़त में लिखते हैं, मुशफ़िक़ व मेहरबान नवाब कलब अली ख़ान को Ghalib नीम जान का सलाम कबूल हो। काशान दिल के माह दो हफ्ता मुंशी हर गोपाल तफ्ता, मेरे मेहरबान मेरी जान मिर्ज़ा तफ्ता सुखनदान। और कभी ऐसा भी होता है कि मकतूब इलैह को मुखातिब किए बगैर मुद्दआ की इब्तिदा कर देते हैं। अज़ीज़ तलबा तालबात, आपने भी यकीनन ख़त लिखे होंगे। हमें मालूम है कि ख़त का ये तरीक़ा है कि ख़त के आखिर में मकतूब निगार अपना नाम लिखता है और नाम से पहले भी बाज़ इख्तितामी अल्फाज दर्ज करता है। मसलन फ़क़त, वस्सलाम, आपका बेटा, आपका ख़ादिम, अहकर, ख़ाकसार, न्याज़मंद वगैरह वगैरह। लेकिन Ghalib ने अपने ख़तों में बिल्कुल अनोखा अंदाज़ इख्तियार किया है। कहीं असद, कहीं असदुल्लाह, कहीं असदुल्लाह ख़ां, कहीं राक़िम असद, Ghalib अली शाह, Ghalib बेनवा, Ghalib यकरंग, दुआओं का तालिब Ghalib, रहमो करम का तालिब Ghalib, जवाब का तालिब Ghalib वगैरह वगैरह। अपने अज़ीज़ शागिर्द उलाई को एक ख़त में लिखते हैं कि कातिब का नाम Ghalib है कि दस्तख़त से पहचान जाओ। मीर सरफराज हुसैन के नाम एक ख़त में लिखते हैं कि देखो हम अपना नाम नहीं लिखते, भला देखें तो सही, तुम जान जाते हो कि ये ख़त किसका है।
एक जगह लिखते हैं, नाम अपना बदल कर मगलूब रख लिया है, लेकिन नाम बदलने से क्या होगा, पहचान के लिए अंदाज़ तहरीर ही काफ़ी है। अलबत्ता गालिब ख़तों में तारीख़ बड़े एहतमाम से लिखते थे। चंद ख़ुतूत ऐसे भी हैं जिन पर तारीख़ नहीं मिलती, लेकिन उमूमन मिलती है। अक्सर तो हिजरी और ईस्वी दोनों होती है। मीर मेहदी मजरूह के नाम एक ख़त में लिखते हैं कि आज यकशंबा का दिन सातवीं फरवरी अट्ठारह सौ अट्ठावन ईस्वी की और शायद बाईसवीं जमादी सानी बारह सौ सत्तर हिजरी की है। छः दिसंबर अट्ठारह सौ पैंसठ ईस्वी के बुध का दिन है, आठ बजा चाहते हैं। आज दोशंबा छः रमज़ान की और पंद्रह फरवरी की है। इस वक्त के बारह पर तीन बजे हैं। लेकिन इसमें भी गालिब ने आम रिवायतों से इन्हिराफ़ किया है, चूँकि तारीख़ कभी वो शुरू में लिखते हैं, कभी दरमियान और कभी आखिर में। सलाम व दुआ का भी यही हाल है। ख़त में उसकी जगह भी मुकर्रर होती है। ख़त के आगाज़ में सलाम और आखिर में दुआ की रिवायत है, लेकिन गालिब इसकी पैरवी भी क्यों कर करने लगे? वो तो कहीं भी सलाम व दुआ लिख सकते हैं। मीर मेहदी मजरूह के नाम इस तरह से ख़त लिखते हैं, मीर सरफराज हुसैन को मेरी तरफ से गले लगाना और प्यार करना, मीर नसीरुद्दीन को दुआ और शफ़ी अहमद को सलाम कहना, मीरन साहब को न सलाम न दुआ, बस ये ख़त पढ़ा दो। जबकि मीर सरफराज हुसैन को लिखते हैं, मीर मेहदी साहब सारा ख़त पढ़कर कहेंगे कि मुझको दुआ भी ना लिखी, भाई मेरी दुआ पहुँचे। मीर नसीरुद्दीन एक दिन मेरे यहाँ आए थे, अब मैं नहीं जानता यहाँ हैं या वहाँ, हों तो दुआ कहना। मीरन साहब के नाम तो इतना कुछ पयाम है, दुआ सलाम की हाजत क्या। अब आइए अहद, हम अहद गालिब के बारे में कुछ बातें करें। तफ़हीम कलाम गालिब के लिए बिलाशुबा उनके दीवान का मुताला लाजिम है, लेकिन गालिब फ़हमी के ज़िमन में ख़ुतूत गालिब इंतहाई कारामद और मुफीद ज़रिया है, जिसे उनकी आप बीती से भी ताबीर दिया जाता है। उनके ख़ुतूत अक्सर जगहों पर उनकी ज़िंदगी का आईना मालूम होते हैं, जहां उनकी ज़िंदगी के हालात व वाक़यात बतदरीज रक़म किए गए हैं। उनकी पैदाइश, आबा व अजदाद, आगरे से दिल्ली मुंतक़ली, कलकत्ते का सफ़र, लखनऊ में क़याम, मार्के, मुलाज़मत, ग़दर के हालात और इस दौरान उनकी मुश्किलात, उनके दोस्तों को किन किन मसाइब से दोचार होना पड़ा और उन्हें किस तरीक़े से सज़ा दी गई, बिरादर खुर्द की मौत और ग़दर के बाद दिल्ली की तबाही और बर्बादी का अलमनाक मंज़र।
गर्ज़ ये कि ये तमाम कवायफ तफसील के साथ ग़ालिब के ख़ुतूत में मौजूद हैं। दरअसल ग़ालिब ने एक ऐसे दौर में ज़िंदगी बसर की जिसे तारीख़ी एतबार से एक पुराशोब दौर कहा जा सकता है। अंग्रेज़ों का तसल्लुत कायम हो चुका था, मुग़लिया सल्तनत महदूद हो गई थी, मुग़लिया सल्तनत और दिल्ली के शिराज़े बिखर रहे थे, शुरफ़ा और उमरा की इज़्ज़त व नामूस ख़तरे में रहा करती थी। कब क्या हो जाए किसी को पता नहीं होता। इसी दौरान इनकलाब बरपा हो गया और वह दिल्ली जिसे मीर ने आलम में इंतखाब करार दिया था, इनकलाब की ज़द में आ गई। उसकी ईंट से ईंट बजा दी गई। वो औरतें जो घरों से बाहर कदम नहीं निकालती थीं, सड़कों पर आने के लिए मजबूर हो गईं। ग़ालिब की पेंशन मौकूफ़ हो गई। इन हालात में ग़ालिब ने अपनी बीवी के ज़ेवरात और कीमती अशिया दबा कर रख दी थीं ताकि बुरे वक्त में काम आ सकें, लेकिन अंग्रेज़ों ने उसे भी नहीं बख्शा और निकाल ले गए। इन्हीं दिनों ग़ालिब के छोटे भाई मिर्ज़ा यूसुफ, जो ग़ालिब को बहुत अज़ीज़ थे, उनका इंतकाल हो गया। ग़ालिब उन्हें कांधा भी ना दे सके। उनकी छोटी बहन खानम का जवान बेटा अंग्रेज़ों की गोलियों का निशाना हो गया। कितने ही दोस्त अहबाब, अज़ीज़ व अकारिब मारे गए, बाज़ को फांसी दे दी गई और बाज़ दिल्ली छोड़कर चले गए। सूरत हाल ये हो गई कि गम बांटने वाले भी ना रहे। ग़ालिब के ख़ुतूत में इन तमाम अंदोहनाक वाक़यात का ज़िक्र मिलता है। अपने ख़त में मिर्ज़ा यूसुफ़ को लिखते हैं, मेरा हाल सिवाय खुदावंद के कोई नहीं जानता। कहने को हर कोई ऐसा कह सकता है, मगर मैं अली को गवाह करके कहता हूँ कि इन अमवात के गम में और ज़िंदों के फ़िराक़ में आलम मेरी नज़र में तीर व तार है। इन अगना और उमरा के अज़वाज व औलाद भीख मांगते फिरें और मैं देखूं, इस मुसीबत की ताब लाने को जिगर चाहिए। हाय, इतने मरे कि जो अब मैं मरूं तो कोई रोने वाला भी ना होगा। ग़ालिब के ख़ुतूत ख़ुसूसन अट्ठारह सौ सत्तावन ईस्वी के इनक़िलाब के हवाले से लिखे गए ख़ुतूत तारीख़ी दस्तावेज़ की हैसियत रखते हैं। अभी जिन बातों का ज़िक्र किया गया वो महज़ चंद इशारे हैं जिनमें ग़ालिब की फ़िक्र और कैफ़ियत का अंदाज़ा होता है। ग़ालिब को दिल्ली की तबाही का भी शदीद एहसास था, जिसका तज़किरा वो जा बजा करते हैं। उन्होंने मिर्ज़ा कुर्बान अली बेग के नाम एक ख़त में लिखा है, अपना आप तमाशाई बन गया हूँ, रंज व ज़िल्लत से खुश होता हूँ। यानी मैंने अपने को अपना गैर तसव्वुर किया। जो दुख मुझे पहुँचता है कहता हूँ कि लो, ग़ालिब को एक और जूती लगी। बहुत इतराता था, मैं बड़ा शायर और फ़ारसी दां हूँ।
इसके बावजूद गालिब न दुनिया से मुतनफ़िर हुए और न कुनूती शायर बने, बल्कि ज़िंदगी के आखिरी दिनों तक मुकम्मल क़ुव्वत इरादी के साथ रहे, मुश्किल व परेशानी को धूप छाँव की तरह झेलते रहे और ज़िंदगी का लाज़मी जुज़ उसे तसव्वुर करते रहे। ज़ाहिर है कि उनका ईक़ान था कि मौत से पहले आदमी गम से निजात पाए क्यों, या फिर यह कि रंज से खुगर हुआ इंसान तो मिट जाता है रंज। ये महज़ मिसरे नहीं हैं, बल्कि गालिब की ज़िंदगी की हकीकतें हैं। उन्होंने मसाइल से राह फ़रार इख्तियार नहीं की, बल्कि उनके फ़िक्र में बालीदगी पैदा हुई और जिस तरह आग में जलने से लोहा भी कुंदन बन जाता है, उसी तरह गालिब के अज़्म पुख्ता और हौसले बुलंद हुए। उन्होंने हर गोपाल तफ्ता के नाम एक ख़त में लिखा है कि ज़ीस्त बसर करने को कुछ थोड़ी राहत दरकार है, बाकी हिकमत और सल्तनत और शायरी और साहिरी सब खुराफात हैं। गालिब ने ज़िंदगी के नशेब व फ़राज़ फ़तह व शिकस्त और सुख दुख के थपेड़ों में जीना सीख लिया था। इससे उनकी ज़िंदा दिली और हिस्से मिज़ाह गर्द आलूद नहीं होती, बल्कि और भी निखर कर सामने आती है। उनके अशार, लतीफ़े और ख़ुतूत ज़िंदगी में बसीरत के सबब बनते हैं। ये हमेशा इस बात की कोशिश करते थे कि अपनी तकलीफ़ों का ज़िक्र करके ख़ामख़ा किसी को परेशान ना करें, लिहाजा वो अपना दुखड़ा भी एक चटखारे के साथ सुनाते हैं। अपनी तन्हाई का मातम, उसका ज़िक्र मीर सरफराज हुसैन के ख़त में कुछ इस तरह करते हैं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, हज़ारों का मैं मातमदार हूँ, मैं मरूँगा तो मुझको कौन रोएगा। लेकिन फिर फ़ौरन बातों का रुख बदलते हुए कहते हैं, सुनो गालिब, ये रोना पीटना क्या, कुछ इख्तिलात की बातें करो। इसी तरह मीर मेहदी मजरूह के नाम एक ख़त में अपनी शिकस्ता हाली का ज़िक्र करते हैं, लेकिन इस एहसास की बिना पर कि कहीं मकतूब इलैह को गिरा न गुज़रे, इन अल्फाज में ख़त मुकम्मल करते हैं। ख़ुलासा मेरी फ़िक्र का ये है कि अब बिछड़े हुए यार कहीं क़यामत ही को जमा हों, सो वहाँ क्या खाक जमा होंगे। सुन्नी अलग, शिया अलग, नेक जुदा, बद जुदा। गालिब का अहद सियासी और समाजी दोनों सतह पर इंतशार का शिकार था। इस पुराशोब अहद और ज़माने की नाकदरी पर वो अपने अफसोस का इजहार करते हुए सैयद ग़ुलाम हसनैन क़दर बिलग्रामी के नाम ख़त में लिखते हैं, बारह बरस की उम्र से कागज़ नज़्म नस्र में मानिंद अपने नाम अमाल के सयाह कर रहा हूँ। बासठ बरस की उम्र हुई, पचास बरस इस शेवे की वर्जिश में गुज़रे, अब जिस्म जान में ताबो तवा नहीं। नस्र फ़ारसी लिखनी या कलम मौकूफ़, उर्दू सो उसमें भी इबारत आराई मतरूक। जो ज़बान पर आवे वो कलम से निकले, पाँव रिकाब में है और हाथ बाग पर। क्या लिखूँ और क्या करूँ, ये शेर अपना पढ़ा करता हूँ। उम्र भर देखा कि ये मरने की राह, मर गए पर देखिए दिखलाएं क्या। आप मुलाहिज़ा फ़रमाएं, हम और आप किस ज़माने में पैदा हुए हैं और किसी फैज़ रसानी और कदरदानी को क्या रोएं, अपनी तकमील ही की फ़ुर्सत नहीं। तबाही रियासत अवध ने बाआँ के बेगाने महज़ हूँ, मुझको और भी अफसुर्दा दिल कर दिया। बल्कि मैं कहता हूँ कि सख्त नाइंसाफ़ होंगे वो अहले हिंद जो अफसुर्दा दिल ना हुए होंगे। अल्लाह ही अल्लाह है। दरअसल गालिब हक़ाइक़ से आंखें चार करने के क़ायल थे। उनका इस बात पर यकीन था कि कुदरत की बनाई हुई बेशुमार चीज़ों में सबसे अफज़ल इंसान है, लिहाजा उसकी सलाहियतों, तवानाइयों और वक्त को हर लम्हे इस्तेमाल करना चाहिए। इंसान को अपने वजूद का एहसास होना चाहिए। Ghalib Ghalib बनी नौ इंसान के कदरदान हैं और उनके नज़दीक इंसानियत ही किसी शख्स की बुलंदी और पस्ती तय करने का पैमाना थी। मुख्तसर यह कि गालिब के ख़ुतूत में उस अहद की तहज़ीब व मुआशरत और उस माशरे में सांस लेते हुए इंसान की ज़िंदगी और उनके हर पहलू का ज़िक्र मिलता है। अज़ीज़ तलबा तालिबात, आपको चाहिए कि तफसीली मुताले के लिए इन किताबों का मुताला करें। ख़ुतूत गालिब, जिल्द अव्वल, खलीक अंजुम। गालिब और इनक़लाब सत्तावन, डॉक्टर मोइनुर रहमान। गालिब की आप बीती, प्रोफेसर निसार अहमद फ़ारूक़ी। यादगार गालिब, अल्ताफ़ हुसैन हाली। अगर आपको इस मौजू से मुतल्लिक़ मज़ीद कोई वजाहत मतलूब हो तो आप मुझसे निज़ामत फ़ासलाती तालीम, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, गच्चीबौली, हैदराबाद पाँच सिफ़र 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 तीन दो के पते पर राब्ता क़ायम कर सकते हैं। अच्छा, अब इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।